अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं या फिर किसी त्यौहार में आपको पनीर की सब्ज़ी बनानी है तो ये वाली मटर पनीर की रेसिपी एक बार ट्राई करें। ये डिश बहुत ही डिलीशियस है और बनाना बहुत ही सिंपल है।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
बिना लहसुन प्याज के मटर पनीर बनाने के लिए एक बर्तन में पानी गर्म करें और उसमें हरा मटर डाल दें, फ्रेश वाला। अगर आप फ्रोज़न इस्तेमाल करें तो उसे ऐसे ब्लांच करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही मटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाए आप इसे निकाल लें और फिर एक पैन में एक चम्मच तेल गर्म करेंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें यहाँ पे 200 ग्राम पनीर डालेंगे और पनीर को फ्राई करके निकाल लेंगे। पनीर को फ्राई करना ऑप्शनल है, तो यहाँ पे पनीर को फ्राई कर लिया मैंने। अब हम इसे निकाल लेंगे और सेम बर्तन में दो चम्मच तेल वापस गर्म करेंगे। इसमें हम काजू, हरी मिर्च, अदरक और ये टमाटर डाल देंगे। ध्यान रहे लहसुन और प्याज का इस्तेमाल नहीं करना है। तो ये सारी चीज़ें इसमें एक साथ डाल दें और उसके बाद तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लें। जैसे ही टमाटर सॉफ्ट हो जाएगा गैस को बंद कर देंगे और इसे हल्का सा ठंडा करके हम ब्लेंड कर लेंगे। ठंडा करके ही ब्लेंड करें। तो ठंडा होने के बाद हम इसे ब्लेंड कर लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे कि ये जो पैन है इसमें हम वापस दो चम्मच तेल गरम करेंगे। इसमें हम डाल देंगे दालचीनी, बड़ी इलायची और जीरा। तीनों को थोड़ा सा भून ले। उसके बाद जो हमने पेस्ट बनाया वो इसमें डाल देंगे। पेस्ट डालने के बाद हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। तो सूखे मसाले में आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डाल दें, धनिया पाउडर और गरम मसाला पाउडर मिला दें इन सबको। जीरा पाउडर मैं इसमें नहीं इस्तेमाल कर रही हूँ, अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप डाल सकते हैं। फिर ये जो मसाला का बचा हुआ पेस्ट है ना, उसमें थोड़ा सा पानी मिला के मैंने इसे यूज़ कर लिया। मिला दें इसे। दो मिनट भुनने के बाद हम इसमें ये हरा मटर डाल देंगे जो हमने पहले से ब्लांच करके रखा है। ये देखिए मटर इतने सॉफ्ट होने चाहिए। अगर फ्रोज़न मटर इस्तेमाल करें तो आप इसे डायरेक्ट यहाँ पे डाल दें। मिला दें इसे और मटर और मसालों को हल्का सा पकने के बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे मसाला जो है वो अच्छे से पक गया है, कलर चेंज हो गया है। तो एक से डेढ़ कप के करीब पानी डाल दें। जितनी ग्रेवी की थिकनेस आपको चाहिए उतना पानी डालें। नमक डाल दें स्वाद के अनुसार। तो प्याज टमाटर को हमने पहले ही भून लिया था, मसालों को भून लिया है, तो अब हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएँगे। बस यहाँ पे पनीर डाल देंगे और पनीर डालने के बाद दो से तीन मिनट धीमी आंच पे आप इसे पकने दें। आप चाहिए तो पैन को कवर कर दें या बिना ढके पकाएँ। तो यहाँ पे इसे मैं ऐसे मिला देती हूँ। दो तीन मिनट बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे ग्रेवी जो है वो थिक हो गई है और सब्ज़ी बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो लास्ट में ना यहाँ पे कसूरी मेथी डाल दें। थोड़ा सा कसूरी मेथी को रोस्ट करके डालें, ड्राई रोस्ट करके, तो उससे और भी अच्छा स्वाद आएगा। और इसके बाद एक मैजिक इंग्रेडिएंट्स मतलब एक चम्मच घी डाल दें, इससे तो इस सब्ज़ी का स्वाद ही बदल जाएगा। लेकिन अगर आपको घी ज़्यादा नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप करें या फिर इसकी जगह आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हमारी बिना लहसुन प्याज के मटर पनीर बन के तैयार हो गई है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए यहाँ पे आप इसे किसी भी सर्विंग बोल में निकाल लें और आप इस मटर पनीर को रोटी, पूरी, पराठे या फिर किसी भी फ्राइड राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये मटर पनीर की रेसिपी आपको पसंद आई होगी।